गुरु जिंदगी में अगर कहीं चैन है तो वह बाबा Mahakaal की नगरी Ujjain है। Ujjain जहाँ जिंदगी में चौचक रोमांच है, जहाँ Mahakaal का भौकाल है, जहाँ शिव के डमरू के डमडमाहट से जिंदगी शुरू होती है और शिप्रा की चमचमाती दुधिया रोशनी में डिम हो जाती है।
शिप्रा किनारे मैया काली बसिया, शिप्रा किनारे गढ़ काली बसिया, Ujjain बसे Mahakaal माइये, सोना नजारा तेरे भवना दा, भवन बनावे ऊंची धार माइये, सोना नजारा तेरे भवना दा।
Ujjain कोई कल्पना कहानी नहीं बल्कि जिंदगी है हमारी, और इसी जिंदगी और जिंदा दिली का नाम है mahadev. यहाँ के हवाओं में गेंदे, गुलाब और चमेली की महक है। यहाँ के लोगों के दमनियों में Mahakaal का भस्म है। उज्जर कुर्ता की सनक में पीताम्बर और तिलक का हनक है। चंदन की शीतलता है तो रुद्राक्ष का रौद्र भी है। यहाँ के लोग अपने हर चीज से समझौता कर सकते हैं, लेकिन अपने मान स्वाभिमान से नहीं, क्योंकि ये शहर ही Mahakaal के त्रिशूल की नोक पर टिका हुआ है। इसका अलग ही स्वाभिमान है। Mahakaal की नगरी Ujjain को ऊसर की नगरी कहें तो गलत नहीं होगा। ऊसर यानी शमशान की भूमि, यानी वो स्थान जहां किसी मनुष्य को मृत्यु के पश्चात जलाया जाता हो। काय की काल को जिसने अपने बस में कर रखा है वो Mahakaal है। Mahakaal की नगरी Ujjain, जहां हर चीज में मंगल है, जहां जीना भी मंगलकारी है और मरना भी मंगलकारी है, जहां हर सुबह भक्तों के लिए कुछ अलग ही होती है, जो भक्त के मन में किसी पारदर्शी शीशे की भांति झलकती रहती है। यहाँ शिव की आरती का अलग ही मजा है। भस्म आरती जोरदार शंख, प्रचंड अग्नि, डमरू की ध्वनि के साथ किया जाता है। Mahakaal का स्वाद भी निराला है, जहाँ दही और चावल से Mahakaal की दूसरी आरती भी संपन्न होती है।
यहाँ की शाम भी Mahakaal के नाम होती है, जहाँ डमरू, ढोल और नगाड़े की ध्वनि मंत्रमुग्ध कर देते हैं। Ujjain जहाँ Mahakaal हो वहाँ मैया सती ना हो, ऐसा तो हो नहीं सकता। कहा जाता है कि शक्तिपीठों से एक स्थान यह भी है जहाँ माता सती की कोहनी गिरी थी, जिसको हम हरसिद्धि मंदिर के नाम से जानते हैं। Mahakaal जिनके भय से कैलाश भी हिलने लगता है, Mahakaal जिनके भय से भय भी कांप जाता है, Mahakaal जिनके भय से स्वयं ब्रह्मा भी झुक जाते हैं, Mahakaal जिनके भय से स्वयं काल भी अपना रुख मोड़ लेता है। कहते हैं दक्षिण दिशा है काल की, काल को जिसने वश में कर रखा है, जय बोलिए उस Mahakaal की।
Ujjain के राजा कभी कृपा नजरिया, राजा महाराजा कभी कृपा नजरिया, दुखिया पे डालना रे ओ भोले राजा।
Ujjain के राजा कभी कृपा नजरिया, दुखिया पे डालना रे।